Hello students, welcome to Abhipsa education for excellence. तो हम अपने लास्ट क्लास में अध्याय एक बहुपद को स्टार्ट कर चुके हैं, उसी को हम आगे बढ़ाते हैं। देखिए, बहुपद पढ़ाने से पहले मैं कुछ बेसिक बातें हैं जो आप लोगों से करना चाहूँगा। ये जो बेसिक चीज़ें हैं आपको केवल अध्याय एक में ही नहीं, आप इधर जितने भी अध्याय पढ़ने वाले हैं उन सब में काम आएगा, तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो पहले हम पढ़ने वाले हैं चिन्हों का गुणा। मैंने पहले भी बताया था कि गणित में हम चार प्रकार के संक्रियाएं पढ़ते हैं। पहला तो पढ़ते हैं धन, दूसरा पढ़ते हैं घटाने की संक्रिया, तीसरा पढ़ते हैं गुणन की संक्रिया और अंतिम में हम पढ़ते हैं भाग की संक्रिया। क्या पढ़ते हैं? भाग की संक्रिया। तो हम पहले सीख लेते हैं चिन्हों का गुणा करना, कि चिन्हों का गुणा किस प्रकार से किया जाता है। देखिए, जोड़ने के लिए जो संकेत उपयोग किया जाता है वो है क्या? धन। क्या है? धन। धन का गुणा, गुणा के लिए ये चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो धन का गुणा यदि धन से करें, धन का गुणा यदि हम धन से करें तो उसका जो उत्तर आता है वो आता है किसमें? धनात्मक में आता है। तो आपको याद रखना है, धन का यदि गुणा करेंगे धन से तो उसका जो उत्तर आएगा वो आएगा धनात्मक में। अब यदि ऋण का गुणा कर दें ऋण से, ऋण का गुणा किससे कर दें? ऋण से, तो उसका जो उत्तर आता है वो भी किसमें आता है? धनात्मक में आता है। किसमें आएगा? धनात्मक में आएगा। अब यदि मैं धन का गुणा ऋण से कर दूं, धन का गुणा किससे कर देंगे आप? ऋण से, तो वहां पर जो उत्तर आएगा वो आएगा ऋणात्मक में। किसमें आएगा? ऋणात्मक में, माइनस में आएगा। अब यहाँ पर देखिए गुणा में है तो हम इसके क्रम को बदल सकते हैं। धन पहले लिखा है उसको बाद में लिख देंगे और ऋण पहले आ, बाद में लिखा है उसको हम पहले लिख देते हैं। तो ऋण का गुणा यदि हम कर दें धन से, ऋण का गुणा हम कर दें धन से, तो वहाँ पर जो उत्तर आएगा वो किसमें आएगा? ऋणात्मक में आएगा। किसमें आएगा? ऋणात्मक में आएगा। तो चिन्हों का गुणा में आपको दो ही चीज़ें याद रखनी है। पहली तो ये, जब सजाती चिन्हों का गुणा हो, सजाती कहने का मतलब होता है समान जाति, यहाँ धन और यहाँ धन दोनों की जाति सेम है, तो सजाती चिन्हों का जब गुणा होता है, सजाती चिन्हों का जब गुणा होता है तब वहाँ पर क्या आता है? धन आता है। अब यदि विजाति चिन्हों का गुणा हो, विजाति मतलब कि यहाँ धन है और यहाँ ऋण है, अलग-अलग चिन्ह है, तो अलग-अलग चिन्हों का जब गुणा होता है तो वहाँ पर जो उत्तर आता है वो ऋणात्मक में आता है। किसमें आता है? ऋणात्मक में आता है। तो आपने चिन्हों का गुणा को अच्छे से समझा होगा। मैं इसको कुछ एग्जाम्पल लेकर आपको समझा देता हूँ। कुछ एग्जाम्पल लेकर हम इसको समझ लेते हैं।
जैसे कि मैं एक संख्या ले रहा हूँ धन पाँच, क्या ले रहा हूँ? धन पाँच, ठीक है। इसका गुणा हम कर रहे हैं धन तीन से। किससे गुणा करेंगे? धन तीन से। तो देखिए पहले हम करेंगे चिन्हों का गुणा। धन और धन का गुणा होगा, धन और धन का गुणा होगा तो इसका जो उत्तर आएगा वो किसमें आएगा? धनात्मक में आएगा। किसमें आएगा? धनात्मक में आएगा, प्लस में आएगा। अब पाँच का गुणा करेंगे हम तीन से, किससे करेंगे? पाँच का गुणा हम करेंगे तीन से, तो यह आ जाएगा पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह। तो इसका जो उत्तर आया वो कितना आ गया? धन पंद्रह। अब देखिए अगर मैं पाँच को ले लेता हूँ ऋण में, क्या ले लेता हूँ? पाँच को ले लेता हूँ ऋणात्मक, इसका गुणा मैं कर देता हूँ ऋण तीन से। क्या कर देते हैं? ऋण तीन से गुणा कर देते हैं। तो पहले हम करेंगे चिन्हों का गुणा। क्या करेंगे? चिन्हों का गुणा। तो यहाँ पर देखिए ऋण पाँच है, सॉरी यहाँ पर ऋण है और यहाँ पर भी ऋण है। तो ऋण ऋण का जब गुणा होता है, मैंने बताया हुआ था कि सजाती चिन्हों का जब गुणा होता है, सजाती चिन्हों का जब गुणा होता है तो वहाँ किसमें आता है? उत्तर धनात्मक में आता है। तो यहाँ जाएगा धनात्मक, धन के चिन्ह, और यहाँ पर पाँच का पहाड़ा फिर से हम पढ़ेंगे तीन बार, तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह। क्या हो जाएगा? पाँच तिया पंद्रह। तो इसका जो उत्तर आया वो किसमें आया? धन में आया, कि धन पंद्रह आया। अब यदि पाँच को तो ले लेते हैं धनात्मक, पाँच को किसमें ले लेते हैं? धनात्मक में। इसका गुणा हम कर दें ऋण तीन से, किससे कर दें? ऋण तीन से कर दें। तो पहले तो हम करेंगे चिन्हों का गुणा, पहले, पहले क्या करेंगे? चिन्हों का गुणा करेंगे। पाँच का गुणा हम, सॉरी, धन का गुणा हम करेंगे एक ऋण से, धन का गुणा किससे होगा? ऋण से होगा, तो ये आ जाएगा ऋणात्मक। मैंने बताया हुआ था कि विजाती चिन्हों का जब गुणा होता है तो वहाँ पर जो उत्तर है वो ऋणात्मक में आता है। तो धन का गुणा होगा ऋण से, तो ये आएगा ऋण में। और पाँच का पहाड़ा हम पढ़ देते हैं तीन बार, तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह। तो इसका उत्तर कितना आया? ऋण पंद्रह आया। अब यदि पाँच को भी मैं अगर ले लेता हूँ किसमें? ऋण में, और तीन को ले लेता हूँ अब धन में, तीन को क्या किया? धन में ले लिया। तो अब हम करते हैं चिन्हों का गुणा। क्या करेंगे? चिन्हों का गुणा। ऋण का गुणा होगा धन से, विपरीत चिन्ह है, विजाती चिन्ह है, अलग अलग चिन्ह है, तो अलग अलग जब चिन्हों का गुणा होता है तो उसका उत्तर किसमें आता है? ऋणात्मक में आता है। अब पाँच का गुणा हम करेंगे तीन से, तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह। क्या हो जाएगा? पाँच तिया पंद्रह। तो हमने अभी चिन्हों का गुणा करना सीखा। चिन्हों के गुणा में आपको दो ही चीज़ें याद रखनी है। पहली तो ये कि सजाती चिन्हों का जब गुणा करते हैं तो वहाँ पर आता है धनात्मक में, और विजाती चिन्हों का जब हम गुणा करते हैं तो वहाँ आता है किसमें? ऋणात्मक में। अब हम पढ़ लेते हैं चिन्हों का भाग। क्या पढ़ लेते हैं? चिन्हों का भाग। तो चिन्हों का गुणा और चिन्हों का भाग दोनों सेम होते हैं। कैसे हम इसको समझते हैं, देखिए धन का भाग करूं मैं यदि धन से, धन का भाग करें यदि धन से, तो इसका जो उत्तर आता है वो आता है धनात्मक में। किसमें आएगा? धनात्मक में। धन और धन सजाती चिन्ह है, तो सजाती चिन्हों का चाहे आप गुणा करें या भाग करें, उसका जो मान आएगा वो किसमें आएगा? धनात्मक में आएगा। अब यदि मैं यहाँ ले लूँ ऋण और ऋण को मैं भाग दे दूँ ऋण से, ऋण को भाग दे दें किससे, तो ऋण और ऋण दोनों क्या है? सजाती हैं, समान जाति के हैं, तो समान जाति के होते हैं तो किसमें आता है? धनात्मक में आता है। ठीक है, अब यदि धन को भाग दे देता हूं मैं ऋण से, धन को भाग दे दें किससे? ऋण से, तो वहां जो उत्तर आएगा वो आएगा ऋणात्मक में। किसमें आएगा? ऋणात्मक में आएगा, क्योंकि दोनों के चिन्ह जो है विपरीत है, विजाती चिन्ह है। अब इसके क्रम को हम बदल देते हैं, तो ऋण को पहले लिख देते हैं, भाग लगा देते हैं, और धन को बाद में लिख देते हैं। तो यहाँ भी विपरीत चिन्ह है, क्या है? विपरीत चिन्ह है। तो विपरीत चिन्हों का जब गुणा होता है तो वहाँ पर उत्तर आता है किसमें? ऋणात्मक में आता है। इसको हम एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। <clears throat> यहाँ मैं एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ। धन पाँच को मैं भाग दे रहा हूँ धन दस से। किससे भाग दे रहा हूँ? धन दस से। तो पहले देखिए भाग का मतलब क्या होता है वो समझिए। भाग का मतलब होता है बटा। क्या होता है? भाग का मतलब होता है बटा। तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, धन पाँच बटे में धन दस, क्या हो जाएगा? धन दस। अब हम पहले करेंगे चिन्हों का भाग। क्या करेंगे? चिन्हों का भाग। तो ऊपर धन है और नीचे भी धन है, समान जाति के हैं, सजाती हैं, तो वहां पर जो उत्तर आएगा वो आएगा धनात्मक में। किसमें आएगा? धनात्मक में आएगा। अब हम भाग देंगे तो पाँच का पहाड़ा हम पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच और ये हो जाएगा पाँच दूनी दस। क्या हो जाएगा? पाँच दूनी दस। तो हमारा जो उत्तर आया धन एक बटा दो। क्या आया? धन एक बटा दो। अब यदि इसी को मैं दोनों को ऋणात्मक में ले लूँ, ऋण पाँच ले लिया, इसको भाग दे देता हूँ ऋण दस से। किससे भाग देते हैं? ऋण दस से देते हैं। तो पहले तो हम करेंगे चिन्हों का भाग। क्या करेंगे? पहले तो हम करेंगे चिन्हों का भाग। और भाग का मतलब मैंने बताया हुआ था कि इसका मतलब होता है बटा। तो यहाँ पर आ जाएगा ऋण पाँच, बटे में आ जाएगा ऋण दस। अब हम करेंगे चिन्हों का भाग। तो ऋण चिन्ह है और ऋण चिन्ह है, दोनों सजाती चिन्ह है। तो सजाती चिन्ह जब होते हैं तो वहाँ पर आता है किसमें? धनात्मक में आता है। तो हम यहाँ पर पढ़ेंगे फिर से पाँच का पहाड़ा, ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच और ये हो जाएगा पाँच दूनी दस। तो इसका भी जो उत्तर आया वो आया धन एक बटा दो। क्या आया? धन एक बटा दो। अब यदि मैं एक को धन में ले लूँ और एक को मैं ऋण में ले लूँ, तो मैं मान लेता हूँ कि पाँच को धन में ले लिया और इसको भाग दे रहा हूँ ऋण दो से। किससे भाग दे रहे हैं? ऋण दो से भाग दे रहे हैं। तो मैंने पहले भी बताया है कि भाग का मतलब होता है बटा। क्या होता है? भाग का मतलब होता है बटा। तो यहाँ पर आ जाएगा धन पाँच, इसको हम भाग देंगे किससे?
यहाँ पर हम दो की जगह लिख लेते हैं ऋण दस। क्या लिख लेते हैं? ऋण दस। तो यहाँ पर आ जाएगा ऋण दस। क्या आ जाएगा? ऋण दस। अब हम करेंगे पहले चिन्हों का भाग। क्या करेंगे? चिन्हों का भाग। तो देखिए चिन्हों का भाग करेंगे तो ऊपर में धन है और नीचे में ऋण है, विजाती चिन्ह है। तो विजाती चिन्हों का जब भाग करेंगे तो उसका उत्तर किसमें आएगा? ऋणात्मक में आएगा। अब हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं पाँच का पहाड़ा, पाँच एकम पाँच और ये हो जाएगा पाँच दूनी दस। तो इसका जो उत्तर आया ऋणात्मक में एक बटा दो। कितना उत्तर आया? ऋण एक बटा दो उत्तर आएगा। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ऋण दस को मैं भाग देता हूँ पाँच से। ऋण दस को भाग दे रहे हैं किससे? पाँच से। अब देखिए भाग का मतलब तो होता है बटा, तो ये आ जाएगा ऋण दस, भाग की जगह मैं लिख देता हूँ बटा। अब यहाँ पर देखिए क्या है, धन पाँच है, फिर से वही काम, ऋण है ऊपर में और धन है नीचे में, तो विपरीत चिन्हों विजाती चिन्हों का जब भाग होगा तो वहाँ पर भी उत्तर किस में आएगा? ऋणात्मक में आएगा। अब यहाँ पर हम पढ़ते हैं पाँच का पहाड़ा, ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच और ये हो जाएगा पाँच दूनी दस। तो इसका भी जो उत्तर आया ऊपर में आया दो, क्या ऊपर में आया? ऊपर में आया दो। तो इसका जो उत्तर आया वो है ऋण दो। क्या आया? ऋण दो। तो चिन्हों के गुणा और चिन्हों के भाग में हमें दो ही चीज़ें याद रखनी है। सजाती चिन्हों का गुणा करें या भाग करें तो उसका मान आता है धनात्मक में, और विजाती चिन्हों का गुणा करें या भाग करें तो उसका उत्तर आता है किसमें? ऋणात्मक में। अगला हम थोड़ा देख लेते हैं घातांक के बारे में। आपने घातांक के बारे में कक्षा नौवीं में पढ़ा है, मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको बता देता हूँ घातांक के बारे में। तो घातांक की जो परिभाषा है वो क्या कहता है, किसी संख्या पर घात लगाना, किसी संख्या पर घात लगाना एक गणितीय संक्रिया है। क्या है? एक गणितीय संक्रिया है जिसमें किसी संख्या को लगातार अपने से, याद रखना, लगातार अपने से दो या अधिक बार, लगातार अपने से दो या अधिक बार गुणा किया जाता है, गुणा किया जाता है। जितने बार गुणा किया जाता है, जितने बार गुणा किया जाता है वह उस संख्या का घात कहलाता है। क्या कहलाता है? घात कहलाता है। अब देखिए ये तो बात हो गई घातांक की परिभाषा। अब हम घात को लिखते कहाँ पर हैं, तो यहाँ पर लिखा है घात को संख्या के रूप में, घात को किसमें? संख्या के रूप में ऊपर दाहिनी ओर, राइट साइड में ऊपर दाहिनी ओर थोड़ा हटाकर लिखा जाता है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं घात को, और यहाँ जो हमारा आता है वो आता है क्या? आधार। क्या होगा? आधार होगा। तो यहाँ आ गया आधार, और जो ऊपर में आएगा दाहिने की ओर उसको हम कहेंगे घात। क्या कहेंगे? घात। इसको हम कुछ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं लिख रहा हूँ दो की घात एक, क्या लिख रहा हूँ? दो की घात एक लिख रहा हूँ। तो देखिए इसका मतलब क्या होगा, दो की घात एक का मतलब होता है कि दो को हम करेंगे एक बार गुणा। क्या करेंगे? दो का एक बार गुणा करेंगे तो ये दो ही आएगा। क्या आएगा? दो ही आएगा। अब यदि मैं दो की घात दो लिख दूं, ये दो क्या है, आधार है हमारा, और जो ऊपर लिखा है वो क्या होता है, घात होता है। तो दो की घात दो का मतलब क्या होता है कि दो का हम दो बार करेंगे गुणा, क्या हो जाएगा, दो का हम करेंगे दो बार गुणा, तो ये हो जाएगा दो एकम दो, दो दूनी चार, क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब यदि मैं यहाँ पर तो रखता हूँ दो, आधार की जगह दो ही रखा हूँ और घात में ले लेता हूँ तीन, क्या लेता हूँ, घात में ले लेता हूँ तीन, ऊपर में जब होता है दाहिनी ओर उससे हम घात कहते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि हमें दो का करना है तीन टाइम गुणा, कितने बार करना है, तीन बार करना है गुणा। तो ये क्या लिखा जाएगा, दो गुणा दो गुणा दो, क्या लिखा जाएगा, दो गुणा दो गुणा दो। ठीक है, हमने दो का कितने बार गुणा किया है, एक बार, दो बार और तीन बार किया है गुणा। यहाँ पर तीन है तो दो का हमने तीन बार किया है गुणा। अब देखिए दो का जब गुणा होगा दो से तो ये आ जाएगा चार। अब चार का गुणा करेंगे हम इससे दो से, तो चार का गुणा होगा दो से तो ये आ गया आठ, क्या आ गया, आठ आ गया। तो दो की घात तीन का उत्तर आपसे कोई पूछे तो बताना है कि दो की घात तीन का जो उत्तर होता है वो कितना होता है, आठ होता है। ठीक है, अब यदि मैं यहाँ पर दो की घात चार लिख लूँ, क्या लिख लूँ, दो की घात चार लिख लूँ। अब देखिए दो तो हमारा आधार है, जो नीचे में होता है उसे हम आधार कहते हैं, और जो दाहिनी ओर थोड़ा ऊपर हटके होता है उसे हम कहते हैं घात। क्या कहते हैं, घात। तो दो की घात चार है, इसका मतलब होता है कि हमें दो का करना है चार बार गुणा, दो का करना है क्या, चार बार गुणा। तो हम लिख लेते हैं दो गुना दो गुना दो। यहाँ पर हमने दो बार, हाँ, दो का चार बार गुणा किया है, एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार किया है क्या, दो का गुणा। अब देखिए यहाँ पर दो का पहाड़ा पढ़ेंगे हम दो बार तो ये हो जाएगा दो दूनी चार। फिर हम करेंगे इसका यहाँ पर दो दूनी हो जाएगा चार, क्या हो जाएगा, दो दूनी चार। अब चार का गुणा करेंगे हम किससे करेंगे, दो से करेंगे। अब उसका जो उत्तर आएगा उसका गुणा करेंगे हम किससे, दो से करेंगे। अब चार का गुणा हम करेंगे दो से, चार का गुणा किससे करेंगे, दो से, तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ। अब इसका गुणा करेंगे हम किससे, दो से करेंगे, किससे गुणा करेंगे, दो से करेंगे। तो आठ का गुणा करेंगे हम दो से, आठ का हम जब गुणा करेंगे दो से तो ये आ जाएगा आठ दूनी सोलह, क्या आ जाएगा, आठ दूनी सोलह। तो अगर आपसे कोई पूछा जाए कि दो की घात चार का उत्तर क्या होगा, तो आपको बताना है कि दो को हमें करना है चार बार गुणा और उसका आता है उत्तर कितना, सोलह। ठीक है, यहाँ पर आप दो की जगह कुछ भी रख सकते हैं, तीन रख सकते हैं, चार रख सकते हैं। मैं कुछ और संख्या लेके देखता हूँ। यहाँ पर मैं लेता हूँ तीन, अब इसके घात में लगा लेता हूँ क्या, दो, क्या लगा लेता हूँ, घात में लगा लेता हूँ दो। नीचे में जो होता है उसको कहते हैं हम आधार, और जो ऊपर होता है उसे हम कहते हैं क्या, घात। तो यहाँ पर तीन की घात दो का मतलब होता है कि हमें तीन का करना है दो बार गुणा, तीन का करना है कितने बार गुणा, दो बार गुणा। तो तीन का पहाड़ा हम पढ़ेंगे तीन बार, तो ये हो जाएगा नौ, क्या हो जाएगा, नौ। यदि मैं तीन की घात तीन लिख दूँ, तीन की घात तीन लिख दूँ, तो इसका मतलब आप लोगों को पता होगा कि तीन का हमें करना है तीन बार गुणा। क्या करना है? तीन का हम करेंगे तीन बार गुणा। अब यहाँ पर देखिए तीन का पहाड़ा हम पढ़ेंगे तीन बार, तो ये हो जाएगा तीन तिया नौ। अब नौ का गुणा करेंगे हम किससे? तीन से, तो यहाँ पर आ जाएगा नौ तिया सत्ताईस। क्या आ जाएगा? नौ तिया सत्ताईस। तो इस प्रकार से आपको घातांक के बारे में जानना है। अब देखिए एक और बात जो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। यदि मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ दस, क्या लिख लेता हूँ? आधार में तो लिख लिया दस और इसके घात में लगा लेता हूँ जीरो। क्या लगा लेता हूँ? घात में लगा लेता हूँ जीरो। अभी तक हमने एक लगाया था, दो लगाया था, तीन लगाया था, चार लगाया था। अब मैं लगा लेता हूँ घात में क्या? जीरो। आधार तो दस है, घात में कितनी संख्या है? जीरो है। तब इसका उत्तर क्या आएगा? तो दस का गुणा हम कितने बार करेंगे? जीरो बार करेंगे। इसका मतलब ये नहीं होगा, इसका उत्तर जो होगा वो होगा एक। क्या होगा? एक होगा। तो आपको यहाँ पर एक बात याद रखनी है, यदि यदि घात एक हो, यदि घात एक हो और आधार कुछ भी रहे तो वहाँ पर उत्तर आता है कितना? एक आता है। उत्तर कितना आएगा? एक है। तो यहाँ पर अगर मैं लिख दूँ बीस और इसके घात में लगा दूँ जीरो, तो यहाँ घात कितनी संख्या है? जीरो है। घात कितनी है? जीरो है और आधार में बीस है, घात जीरो है, इसका मतलब कि इसका उत्तर आएगा क्या? एक। इसी प्रकार से आप कोई भी संख्या ले सकते हैं, तीस की घात ले लेंगे जीरो, तो इसका भी जो उत्तर आएगा वो कितना आएगा? एक आएगा। इसी प्रकार से कोई भी संख्या ले सकते हैं, सौ की घात जीरो अगर लिखेंगे, सौ की घात जीरो अगर आप लिखते हैं तो इसका भी जो उत्तर आता है वो कितना आता है? एक आता है। ठीक है, तो आपने घात के बारे में अच्छे से जाना। अब हम थोड़ा पढ़ लेते हैं पक्षांतर के बारे में। पक्षांतर करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। पहले तो ये जान लेते हैं कि हम पक्षांतर करते क्यों हैं। तो पक्षांतर हम क्यों करते हैं पहले ये जानते हैं। पक्षांतर हम तब करते हैं जब किसी अज्ञात, क्या अज्ञात राशि का मान ज्ञात करते हैं। पक्षांतर हम कब करते हैं? जब अज्ञात राशि का मान ज्ञात करते हैं, या दूसरा भी है संबंध ज्ञात करते हैं। दूसरा उपयोग क्या हुआ? संबंध ज्ञात करने के लिए हम पक्षांतर ज्ञात कर, करते हैं। और तीसरा जो हमारा है समान राशियों को एक तरफ करना होता है तब हम पक्षांतर करते हैं। समान राशियों को एक तरफ करना होता है तब हम पक्षांतर करते हैं। तो पक्षांतर का हम यहाँ पर तीन उपयोग पढ़ेंगे। पहला तो हम पढ़ेंगे क्या? किसी अज्ञात राशि का मान ज्ञात करने के लिए, दूसरा संबंध को ज्ञात करने के लिए, और तीसरा हम पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे? समान राशियों को एक तरफ करने के लिए। ठीक है, एक बात या आप, आप लोग याद रखना, पक्षांतर हम क्यों करते हैं, पक्षांतर की ज़रूरत क्यों है, ये हमने तो अच्छे से जान लिया। पक्षांतर में दो पक्ष होते हैं। क्या कितने पक्ष होते हैं? दो पक्ष होते हैं। एक को कहते हैं बायां पक्ष, इंग्लिश में इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड साइड, और एक को बोलते हैं दायां पक्ष, राइट हैंड साइड। ये जो दोनों पक्ष होते हैं ये होते हैं बराबर। क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो दायां पक्ष बराबर होते हैं किसके? बायां पक्ष के। दायां पक्ष बराबर होते हैं किसके? बायां पक्ष थे। तो पक्षांतर में कितने पक्ष होंगे? दो पक्ष होंगे। इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि एक समीकरण दिया गया है, मान लो x minus five is equal to three. क्या दिया गया है? X minus five is equal to three. इसमें हमें अज्ञात राशि x है, अज्ञात राशि x है, उसका मान हमें पता करना है। तो कैसे पता करेंगे? हमें x का मान निकालना है तो हमने तो यहाँ पर x की जगह लिख दिया x, यहाँ बराबर है तो बराबर लिख दिया, तीन की जगह लिख दिया तीन। अब इस ऋण पाँच का हमें करना है पक्षांतर। क्या करना है? ऋण पाँच का हमें करना है पक्षांतर। तो आपको याद रखना है, जब हम पक्षांतर करते हैं तो ऋण बदल जाता है धन में और धन बदल जाता है किसमें? ऋण में। तो यहाँ पर ऋण पाँच है, वो तो पहले बदलेगा धन में, किसमें बदलेगा? धन में बदलेगा, और पाँच की जगह आ जाएगा पाँच। क्या आ जाएगा? पाँच की जगह आ गया पाँच। तो एक से बराबर तीन और पाँच हो जाएगा आठ। तो अज्ञात राशि एक्स का मान कितना आया? आठ आया। कितना आया? आठ आया। एक और एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं। एक समीकरण है दो एक्स ऋण पाँच, क्या है? दो एक्स ऋण पाँच बराबर है हमारे पास कितना? पच्चीस। कितना है? पच्चीस है। अब यहाँ पर हमें x का मान, अज्ञात राशि का मान पता करना है। अब हमें यहाँ पर करना है पक्षांतर। तो दो एक्स को तो यहीं पर रहने देते हैं पहले, पच्चीस को भी मैंने उतार दिया। मैंने बताया हुआ था कि ऋण का पक्षांतर करेंगे तो वो बदल जाएगा धन में, अब यदि धन का पक्षांतर करेंगे तो वो बदल जाता है किसमें? ऋण में। तो यहाँ पर ऋण है तो पहले तो ये बन जाएगा धन। अब पाँच का हम पक्षांतर करेंगे तो ये बन गया था धनात्मक में और यहाँ पर आ गया पाँच, ठीक है। तो दो एक्स बराबर क्या हो जाएगा? दो एक्स बराबर पच्चीस धन पाँच, ये हो जाएगा तीस। पच्चीस धन पाँच बराबर हो गया तीस। अभी भी हमने x का मान नहीं ज्ञात किया है, अभी हमने टू एक्स का मान ज्ञात किया है और x के साथ गुणा में है दो। क्या है गुणा में? दो है। हमें केवल x का मान ज्ञात करना है, तब हम कैसे करेंगे? तो x बराबर ये हो जाएगा तीस। अब दो जो है x के साथ गुणा में है, किसमें है? गुणा में है। तो जो गुणा में होता है उसको पक्षांतर करते हैं तो वो चले जाता है किसमें? भाग में चला जाता है। किसमें चला जाता है? भाग में चला जाता है। अब इसको हम दे सकते हैं भाग दो एक कम दो, और इसको भाग देंगे हम तो पंद्रह बार में जाएगा। तो एक से बराबर हमारे पास बच गया ऊपर में कितना? पंद्रह। कितना बच गया? एक से बराबर पंद्रह। तो पक्षांतर में हमने ये जाना कि धन चिन्ह का पक्षांतर करते हैं तो वो हो जाता है ऋण में, और ऋण चिन्ह का पक्षांतर करते हैं तो वो हो जाता है धन में। गुणा का चला जाता है किसमें? भाग में, और भाग का चला जाएगा किसमें? गुणा में। तो आज की क्लास आई होप आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।